नमस्ते बच्चों, साई राम। तो बच्चों, हम चैप्टर नंबर इलेवन पढ़ रहे थे, sangati ka phal। क्या आपने कविता पढ़कर प्रैक्टिस किया और क्वेश्चन आंसर प्रैक्टिस किया? बच्चों, आज हम बुक एक्सरसाइज करेंगे, ठीक है? तो इस कविता के कवि कौन है? हरियोध जी, अयोध्या सिंह उपाध्याय, ठीक है? और हमने पढ़ा था कि कैसे गुलाब का जो पौधा था उसके पास रहकर ढेले में भी महक आ गया था। वैसे ही हमारे दोस्त जैसे होंगे, हमारे आसपास के लोग जैसे होंगे, आ, हम जिनके साथ मिलते होंगे वो कैसे होंगे, तो हम, हम पर भी उनके स्वभाव थोड़ा सा आ, आ जाएगा और प्रभाव हम भी थोड़ा प्रभावित होते हैं उससे, ठीक है? इसीलिए हमें चुनना चाहिए कि हमारे मित्र कैसे होने, होना चाहिए, ठीक है? और हम ये क्वेश्चन आंसर हमने लिखा था, इस कविता में किस पौधे का वर्णन हुआ है? इस कविता में गुलाब के पौधे का वर्णन हुआ है। ढेले में खुशबू किस प्रकार आई? फूलों के झड़ने से ढेले में खुशबू आई। उसके बाद आप देखिए, कविता की पंक्तियाँ पूरी कीजिए। तो आप ये लिखिए, कविता के पंक्तियाँ पूरी कीजिए। जो शून्य स्थान है उसमें हमें लिखना है, ठीक है? महक रहा था, वहाँ पर क्या लिखना है? ढेला ऐसा, यहाँ पर लिखना है, ठीक है? महकता जैसा ताज़ा फूल, महकता जैसा ताज़ा फूल, ठीक है? तो ये है आंसर। अब देखिए नीचे लिखा गया है, महक रहा था ढेला ऐसा, ताज़ा फूल महकता जैसा। महक रहा था ढेला ऐसा, ताज़ा फूल महकता जैसा, ठीक है? और उसके बाद ख, ये देखिए, फूल वहाँ पर झड़ते होंगे, ठीक है? यहाँ पर लिखिए झड़ते होंगे, फूल वहाँ पर झड़ते होंगे, उसके ऊपर पड़ते होंगे, ठीक है? फूल वहाँ पर झड़ते होंगे, उसके ऊपर पड़ते होंगे, ठीक है? फूल वहाँ पर झड़ते होंगे, उसके ऊपर पड़ते होंगे।
ये आप खुद से ढूंढ कर भी लिख सकते हैं। ये सारे लाइनें कविता कविता में तो है, ठीक है। नेक्स्ट ग, इससे उसमें खुशबू आई, इससे उसमें खुशबू आई। नेक्स्ट संगति, संगति का फल ऐसा भाई, इससे उसमें खुशबू आई, संगति का फल ऐसा भाई, इससे उसमें खुशबू आई, संगति का फल ऐसा भाई, ठीक है। उसके बाद भाषा की बात, समान तुक वाले शब्द लिखिए। तो हम समान तुक वाले शब्द लिखेंगे। समान तुक वाले शब्द यानी क्या आपको पता है किसे समान तुक वाले शब्द कहते हैं? जो एक जैसे सुनाई देते हैं, ठीक है। पेड़, भेड़, पेड़, भेड़। उसके बाद फूल, धूल। समान तुक वाले शब्द फूल, धूल, ठीक है, फूल, धूल। उसके बाद नेक्स्ट क्या है? फल, हल, फल, हल। लास्ट वन महक, चहक, महक, चहक, ठीक है। तो मैं फिर से पढ़ती हूँ, आप लिख लीजिए। पेड़, भेड़, फूल, धूल, फल, हल, महक, चहक, ठीक है। लिख लिया बच्चों। नेक्स्ट, विपरीत अर्थ वाले शब्द लिखिए। विपरीत यानी ऑपोजिट, हमें ऑपोजिट वर्ड्स लिखना है। विपरीत यानी ऑपोजिट, ठीक है।
ओके, तो ये है आंसर। एक, एक का ऑपोजिट क्या है? विपरीत शब्द अनेक। विपरीत शब्द यानी हमें आ, हम इन्हें विलोम शब्द भी कहते हैं, ठीक है, विलोम शब्द। एक, अनेक। नेक्स्ट, ऊपर नीचे, ऊपर नीचे। नेक्स्ट, फूल कांटा, फूल कांटा। फूल का विपरीत क्या है, ऑपोजिट क्या है? कांटा। उसके बाद नेक्स्ट, खुशबू बदबू, खुशबू बदबू। नेक्स्ट, ताजा बासी, ताजा का ऑपोजिट क्या है? बासी। ताजा बासी। नेक्स्ट, सुंदर असुंदर, सुंदर असुंदर। ठीक है, फिर से पढ़ती हूँ, आप देख लीजिए सर लिख लिया या नहीं। एक, अनेक, ऊपर नीचे, फूल, कांटा, खुशबू, बदबू, ताजा, बासी, सुंदर, असुंदर। ठीक है, हो गया बच्चों। उसके बाद ये है, दिए गए शब्दों में क्रिया शब्द के आगे टिक लगाइए। तो बच्चों, क्रिया किससे कहते हैं? वाक्य में जो काम होते रहते हैं, काम होने वाला जो शब्द है उससे हम क्रिया कहते हैं। ठीक है, जो कार्य होता है उसे हम क्रिया कहते हैं। तो यहाँ पर क्या है? जाना, उठाना, खिलाना, सुंदर। फर्स्ट लाइन आप देखिए, जाना तो कोई जा रहा है, ये भी एक काम है, जाने का काम है, ठीक है, चल रहा है तो ये क्रिया है। उठाना, कुछ गिर गया तो हम उठा रहे हैं, ये भी काम है तो ये क्रिया है।
नेक्स्ट, खिलना, फूल खिल रहे हैं, ठीक है, तो ये भी क्रिया है। सुंदर, ये क्रिया नहीं है। नेक्स्ट, सूंघना, सूंघने का काम है, ये तो क्रिया है, ये भी क्रिया है, तो आप टिक लगाइए। उसके बाद खेलना, तो कोई खेल रहे हैं, कुछ काम कर रहे हैं, खेल रहे हैं, तो ये भी क्रिया है। नेक्स्ट, झड़ना, तो पत्ते झड़ रहे हैं और फूल झड़ रहे हैं, ये भी कुछ काम हो रहा है, तो ये भी क्रिया है। फूल, ये क्रिया नहीं है। नेक्स्ट, लास्ट लाइन, ताज़ा क्रिया नहीं है। लड़का, ये भी क्रिया नहीं है, कुछ काम नहीं हो रहे हैं। खुशबू, ये भी नहीं। पौधा, ये भी नहीं, तो ये क्रिया नहीं है, ठीक है। तो जो भी क्रिया है आप टिक लगाइए। जाना, उठाना, खिलना, सूंघना, खेलना, झड़ना, ये सब क्रिया है। समझ में आया बच्चों? नेक्स्ट, नीचे दिए शब्दों का वाक्य में प्रयोग कीजिए। तो हमें सेंटेंस फ्रेम करना है। खुशबू, फूल, पौधा, लड़का। फर्स्ट वन, खुशबू। मुझे चमेली की खुशबू बहुत अच्छी लगती है। आप खुद से भी कुछ बनाकर लिख सकते हैं या फिर ये लिखिए मुझे, लेकिन सेंटेंस आप करेक्ट लिखिए, ठीक है। जो भी आप अगर खुद से भी फ्रेम करके लिख रहे हैं तो सेंटेंस करेक्ट लिखिए, ठीक है। मुझे चमेली की खुशबू बहुत अच्छी लगती है। मुझे चमेली की खुशबू बहुत अच्छी लगती है। नेक्स्ट, फूल। बगीचे में सुंदर फूल खिले हैं। बगीचे में सुंदर फूल खिले हैं। लिख लिया बच्चों, बगीचे में सुंदर फूल खिले हैं। नेक्स्ट क्या है? पौधा, ठीक है। नेक्स्ट क्या है? पौधा। मैंने गमले में पौधा लगाया। क्या आप पौधा लगाते हैं गमले में? लिखिए, मैंने गमले में पौधा लगाया।
नेक्स्ट वन, लड़का। यह लड़का बहुत होशियार है। यह लड़का बहुत होशियार है। यह लड़का बहुत होशियार है। ठीक है, तो फर्स्ट वन है खुशबू, मुझे चमेली की खुशबू बहुत अच्छी लगती है। सेकेंड वन है फूल, बगीचे में सुंदर फूल खिले हैं। नेक्स्ट पौधा, मैंने गमले में पौधा लगाया। फोर्थ वन लड़का, यह लड़का बहुत होशियार है। तो हमारा बुक एक्सरसाइज कंप्लीट हुआ। बच्चों नेक्स्ट आप देखिए एक दोहा दिया गया है, तो ये आप ये दोहे दोहा को पढ़िए और समझिए। जो रहीम उत्तम प्रकृति का करी सकत कुसंग, चंदन विष व्यापत नहीं लिपटे रहत भुजंग। भुजंग यानी सांप, जहरीले सांप, ठीक है। तो इसका मतलब क्या है? तो रहीम ने यहाँ पर कहा है कि जिन लोगों का स्वभाव अच्छा होता है उन लोगों को बुरी संगति भी बिगाड़ नहीं पाती। अगर हमारा स्वभाव अच्छा है तो बुरे लोग हमारे साथ अगर रहेंगे तो वो लोग भी थोड़ा अच्छा हो जाएंगे, लेकिन हमें आ, वो इतनी आसानी से बिगाड़ नहीं पाएंगे। जैसे जहरीले सांप सुगंधित चंदन के वृक्ष को लिपटे रहते रहने पर भी उस पर कोई प्रभाव नहीं डाल पाते, ठीक है। चंदन वैसे ही सुगंधित रहता है। जैसे जहरीले सांप सुगंधित चंदन के वृक्ष को लिपटे रहने पर भी उस पर कोई प्रभाव नहीं डाल पाते, ठीक है। वैसे ही जिन लोगों का स्वभाव अच्छा होता है उन लोगों को बुरी संगति का बुरी संगति भी बिगाड़ नहीं पाती, ठीक है।
तो और भी बहुत सारे दोहे हैं तो आप नेट पर भी सर्च कर सकते हैं, बहुत सारे दोहा और पढ़िए, इसका मीनिंग भी बहुत अच्छा होता है, ठीक है? ये जैसे एक दोहा है, आप भी बहुत सारा दोहा सर्च कर कर पढ़िए। ओके, और अभी हम क्लास वर्क लिखेंगे। क्लास वर्क है, पहले चैप्टर का नाम, चैप्टर इलेवन, sangati ka phal। शब्दार्थ, रोमन नंबर वन, शब्दार्थ। ढेला, ढेला यानी मिट्टी का टुकड़ा। ढेला क्या है? मिट्टी का टुकड़ा। महक, महक यानी खुशबू। संगति, संगति साथ रहना, संगति साथ रहना। नेक्स्ट फल, फल यानी नतीजा, ठीक है। ढेला, मिट्टी का टुकड़ा, महक खुशबू, संगति साथ रहना, फल नतीजा। लिख लिया बच्चों। अभी रोमन नंबर टू हेडिंग लिखिए, विपरीत अर्थ वाले शब्द लिखिए। जो विपरीत अर्थ वाले शब्द लिखिए। पहला शब्द एक, ऑपोजिट अनेक, ठीक है, एक अनेक। सेकंड वन ऊपर नीचे, ऊपर नीचे। थर्ड वन फूल कांटा। अभी हमने बुक एक्सरसाइज में भी ये डिस्कस किया था, सेम थिंग हमें यहाँ पर लिखना है, फूल कांटा। फोर्थ वन खुशबू बदबू, खुशबू बदबू।
फिफ्थ वन, ताज़ा बासी। ताज़ा बासी। सिक्स्थ वन, सुंदर असुंदर। सुंदर असुंदर। ठीक है, मैं फिर से पढ़ती हूँ। एक, अनेक, ऊपर नीचे, फूल कांटा, खुशबू बदबू, ताज़ा बासी, सुंदर असुंदर। ठीक है बच्चों, नेक्स्ट रोमन नंबर थ्री, नीचे दिए प्रश्नों के उत्तर दीजिए। ये भी हमने डिस्कस किया था। तो सेम जो बुक एक्सरसाइज में दिया गया है वो क्वेश्चन एंड आंसर आपको लिखना है। नीचे दिए प्रश्नों के उत्तर दीजिए। हेडिंग लिख लिया बच्चों। क, प्रश्न क्या है? इस कविता में किस पौधे का वर्णन हुआ है? इस कविता में किस पौधे का वर्णन हुआ है? आंसर, इस कविता में गुलाब के पौधे का वर्णन हुआ है। इस कविता में गुलाब के पौधे का वर्णन हुआ है। नेक्स्ट ख, ढेले में खुशबू किस प्रकार आई? फूलों के झड़ने से ढेले में खुशबू आई। इसका आंसर क्या है? आप लिखिए। ऑलरेडी हमने ये बुक एक्सरसाइज में लिखा है। फूलों के झड़ने से ढेले में खुशबू आई। ठीक है, फर्स्ट क्वेश्चन, इस कविता में किस पौधे का वर्णन हुआ है? इस कविता में गुलाब के पौधे का वर्णन हुआ है। ख, ढेले में खुशबू किस प्रकार आई? फूलों के झड़ने से ढेले में खुशबू आई। ठीक है, तो बच्चों आप क्लास वर्क और बुक एक्सरसाइज दोनों कंप्लीट कीजिए और प्रैक्टिस भी कीजिए। ठीक है, इसके साथ हमारा जो चैप्टर इलेवन वो कंप्लीट हुआ। धन्यवाद बच्चों।